SIDDHI HINDI VIDYALAYA YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम कक्षा दसवीं में विज्ञान और टेक्नोलॉजी विषय के अंतर्गत चैप्टर थ्री धातु और अधातु के बारे में आगे अभ्यास करेंगे। आज हम मिश्र धातु के बारे में अभ्यास करेंगे। मिश्र धातु किसे कहते हैं, उसके गुणधर्म क्या होते हैं, कौन-कौन से प्रकार की मिश्र धातु होती है, उसके अंदर कौन सी घटक धातु होती है, मिश्र धातु के लाभ क्या है, उसके बारे में हम अभ्यास करेंगे। सबसे पहले क्यों बनाई जाती है मिश्र धातु? तो कोई भी काम जब हम करते हैं तो सीधी सी बात है कि हमें कुछ इच्छा होती है। तो मिश्र धातु बनाने से हम इच्छित जो गुणधर्म होते हैं उसमें थोड़ा सुधार कर सकते हैं। जो धातु होती है उसके गुणधर्म में हमारी अपेक्षा के मुताबिक सुधार कर सकते हैं। तो मिश्र धातु बनाने से धातु के इच्छित गुणधर्म में थोड़ा सुधार हो सकता है, हमारी जो अपेक्षा होती है उसमें थोड़ा सुधार होता है। अब एक थोड़ी बहुत सिंपल सी बात है, जैसे कि लोहा होता है, लोहा वो बहुत ही ज़्यादा प्रमाण में उपयोग में ली जाती है। लोहा जो होता है बहुत ही ज़्यादा प्रमाण में उपयोग में ली जाती है, परंतु लोहा कभी भी शुद्ध अवस्था में मिलता नहीं है। लोहा कभी भी हमें शुद्ध अवस्था में मिलता नहीं है, क्योंकि लोहा बहुत ही गर्म होता है। लोहा बहुत ही गर्म होता है और जब लोहा गर्म होता है तो उसका तनन थोड़ा ज़्यादा होता है, मतलब हम उसको कोई भी आकार में मोड़ सकते हैं। जब लोहा तनन होता है तब हम उसे कोई भी आकार में मोड़ सकते हैं। शुद्ध लोहा जो होता है बहुत ही नरम होता है और जब लोहा गर्म होता है तब वो तनन होता है, मतलब उसको हम मोड़ कर कोई भी आकार में मोड़ सकते हैं। परंतु यदि लोहे में हम थोड़ा कार्बन मिला दे, लोहे में हम थोड़ा कार्बन मिला दे, कितना कार्बन? लगभग लगभग ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव प्रतिशत। लोहे में हम थोड़ा कार्बन मिला दे, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव प्रतिशत जितना कार्बन हम मिला देते हैं, तो जो लोहा जो नरम होता है, शुद्ध लोहा वो जो नरम हुआ है, उस लोहे को हम सख्त और मजबूत बना सकते हैं। अल्टीमेटली जो लोहा नरम था उसके अंदर हम यदि कार्बन मिला दे तो ये लोहा जो गुणधर्म वाला था, जो नरम गुणधर्म वाला था, वो नरम गुणधर्म में सख्त और मजबूती आ सकती है। मतलब एक बात हमने सोची है कि नरम जो गुणधर्म लोहे का था, जो नरम का गुणधर्म था, बराबर, वो लो कार्बन मिलाने से, उस लोहे में हम कार्बन मिलाते हैं तो जो हमारा गुणधर्म हम प्राप्त करने चाहते थे कि वो थोड़ा मजबूत बने, वो थोड़ा सख्त बने, वो थोड़ा कठोर बने, तो वो गुणधर्म हम प्राप्त कर सकते हैं। मतलब यह मिश्र धातु हुई कि लोहे के अंदर हमने कार्बन मिलाया, लोहे के अंदर हमने कार्बन मिलाया, तो इस प्रकार से जो नरम लोहा होता है, जो नरम लोहा होता है उसके अंदर थोड़ा कार्बन मिलाते हैं तो उसमें सख्ती का गुणधर्म आता है, मतलब कठोर बन जाता है और जंग लगने का प्रमाण भी कम रहता है। जब लोहे को हम निकल और क्रोमियम के साथ मिलाते हैं, जब लोहे को हम निकल और क्रोमियम के साथ मिलाते हैं, क्रोमियम मतलब सी आर और निकल मतलब एन आई, जब लोहे को हम क्रोमियम और निकल के साथ मिलाते हैं, क्रोमियम मतलब सी आर और निकल मतलब एन आई, तब हमें प्राप्त होता है स्टेनलेस स्टील। तब हमें कौन सा प्राप्त होगा? स्टेनलेस स्टील। जो लोहा होता है उसमें जंग लग सकता है, पर जो स्टेनलेस स्टील बनता है उसमें जंग लगता नहीं है। जो लोहा होता है उसमें जंग लगता है, पर स्टेनलेस स्टील होता है उसमें जंग लगता नहीं है, और ये सख्त भी होता है। जो लोहा होता है वो नरम होता है, पर स्टेनलेस स्टील जो होता है वो थोड़ा सख्त होता है। तो हम लोहे में दूसरे पदार्थ प्राप्त करते हैं, दूसरे पदार्थ मिक्स करते हैं, दूसरे पदार्थ मिश्र करते हैं, तब उसके जो गुणधर्म बदल जाते हैं। जैसे कि लोहा नरम था, पर उसके अंदर यदि हमने कार्बन डाला था तो वो सख्त बन गया था। लोहा है उसमें क्रोमियम और निकल डालते हैं तो सख्त भी बनता है और उस पर जंग लगता नहीं है। अर्थात मिश्र धातु किसे कहते हैं कि दो या दो से अधिक धातु अधातु, दो या दो से अधिक धातु अधातु, दो या दो से अधिक धातु अधातु को मिक्स करते हैं, मिश्र करते हैं, मिश्र करते हैं, फिर उसे गर्म करते हैं, मिश्र करके उसे फिर गर्म करते हैं, गर्म करते फिर पिघालते हैं। बहुत गर्म करेंगे तो सीधी सी बात है पिघल जाएगी, पिघलना, और फिर उसका समांग विलयन बनाना, फिर समांग एक रस विलयन बनाना, समांग विलयन बनाना और उसे ठंडा करना, समांग विलयन प्लस उस विलयन को ठंडा करना, इस पद्धति को जो मिलेगा उसे हम मिश्र धातु कहते हैं। दो या दो से अधिक धातु को हम गर्म करते हैं, मिक्स करते हैं, मिश्र करते हैं, तत्पश्चात उसे गर्म करते हैं। गर्म करने के बाद वो पिघलती है और पिघल कर जो एकरस विलयन बनता है, जो समांग विलयन बनता है, उसे हम ठंडा करते हैं और ठंडा करने के पश्चात जो भी हमें प्राप्त होता है उसे हम कहते हैं मिश्र धातु। वापस से दो या दो से अधिक धातु या धातु को मिश्र करते हैं, तत्पश्चात उसे गर्म करते हैं, गर्म करने के पश्चात उसे हम पिघालते हैं और पिघल कर उसका एक रस विलयन बनता है और यह एक रस विलयन को हम ठंडा करते हैं और जो भी हमें प्राप्त होने वाला है वो है मिश्र धातु। अभी एक और बात है कि मिश्र धातु के अंतर्गत यदि मिश्र धातु में आपको पता है दो या दो से अधिक धातु होती है। अभी इसके अंदर एकाध कोई भी एक धातु के रूप में मर्क्यूरी होती है, कोई भी एक धातु के रूप में मर्क्यूरी होती है, तो वैसी मिश्र धातु को एक धातु के रूप में मर्क्यूरी मतलब पारा होता है, तो वैसी मिश्र धातु को हम कहते हैं एमालगम। वैसी मिश्र धातु को हम क्या कहते हैं? एमालगम, सरस। मतलब हम मिश्र धातु बनाते हैं, सपोज लोहा प्लस कार्बन तो बना स्टील, पर मानो कि लोहा प्लस मर्क्यूरी तो उसमें बन जाएगा एमालगम। जिस मिश्र धातु के अंतर्गत एक घटक धातु के रूप में मर्क्यूरी होती है, वैसे मिश्र धातु का नाम पड़ेगा एमालगम। दूसरी बात, मिश्र धातु की जो विद्युत चालकता होती है, मिश्र धातु की जो विद्युत चालकता होती है और उसके जो गलनांक होते हैं, दो गुणधर्म की बात कर रहे हैं, मिश्र धातु की जो विद्युत चालकता और उसके गलनांक, मिश्र धातु की विद्युत चालकता और उसके गलनांक, ये दो गुणधर्म शुद्ध धातु की तुलना में कम होते हैं। ये दोनों गुणधर्म शुद्ध धातु की तुलना में कम होते हैं। मिश्र धातु की विद्युत चालकता और गलनांक, ये दोनों शुद्ध धातु का जो भी होगा गलनांक या तो विद्युत चालकता उसकी तुलना में कम होते हैं। जैसे कि लोहा प्लस कार्बन, लोहा प्लस कार्बन तो बना स्टील, Fe प्लस कार्बन तो बना स्टील। तब क्या होगा कि जो स्टील का विद्युत चालकता और गलनांक होते हैं वो लोहे से कम होते हैं, वो लोहे से कम होते हैं। मतलब लोहे का गलनांक और विद्युत चालकता ज़्यादा है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि मिश्र धातु की जो विद्युत चालकता होती है या मिश्र धातु का जो गलनांक होता है वो उसकी घटक धातु की तुलना में कम रहता है। अभी हम अलग-अलग मिश्र धातु के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि पहली मिश्र धातु के रूप में हमने पढ़ा है पित्तल। पित्तल तो पित्तल कौन-कौन से घटक तत्वों की मिश्र धातु है? तो पित्तल बनाने के लिए कॉपर और जिंक को हम मिक्स करते हैं। पित्तल बनाने के लिए हम कॉपर और जिंक को मिश्र करते हैं। मतलब पित्तल जो मिश्र धातु है वो कॉपर और जिंक की मिश्र धातु है। पित्तल जो मिश्र धातु है वो कॉपर और जिंक की मिश्र धातु है। फिर दूसरी है कांसा। दूसरी मिश्र धातु है कांसा। वो कांसा जो मिश्र धातु है वो है कॉपर और टीन की मिश्र धातु। टीन मतलब एस एन, टीन मतलब एस एन। जो पित्तल मिश्र धातु है उसकी घटक धातु कौन सी है? कॉपर और जिंक। जो कांसा नाम की मिश्र धातु है उसकी घटक धातु कौन सी है? कॉपर और टीन। इस, इसको हम ब्रॉन्ज भी कह सकते हैं, इसको हम ब्रास कह सकते हैं। फिर स्टील के बारे में तो हमें पता ही है, स्टील किसकी मिश्र धातु है? लोहा प्लस कार्बन, लोहा प्लस कार्बन। फिर स्टेनलेस स्टील की बात करें तो किसकी मिश्र धातु है? लोहा, निकल और क्रोमियम। स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु है? लोहा, निकल और क्रोमियम। लोहा, निकल और क्रोमियम। फिर दूसरी बात है, ये तांबे का जो उपयोग होता है वो किसके लिए होता है? विद्युत के तार बनाने के लिए। फिर एक और बात है जो सोल्डरिंग में उपयोग में आती है। सोल्डरिंग के लिए जो मिश्र धातु का उपयोग होता है, सोल्डर मतलब दो तार को जोड़ने के लिए, वो लेड और टीन। लेड मतलब पीबी, टीन मतलब एसएन। ये दोनों मिश्र धातु लेड और टीन का मिश्रण करके सोल्डरिंग वायर का उपयोग होता है, क्योंकि इसका गलनांक कम होता है, इसका गलनांक कम होता है और इस मिश्र धातु का उपयोग जो होता है वो दोनों तारों को जोड़ने के लिए होता है। फिर दूसरी बात है, जो शुद्ध सोना होता है वो शुद्ध सोना 24 कैरेट का होता है। शुद्ध गोल्ड जो होता है वो 24 कैरेट का होता है, पर वो नरम होता है।
शुद्ध गोल्ड 24 कैरेट का होता है, पर उसका एक लक्षण है नरम होता है, मतलब उस पर थोड़ा बहुत दाब आता है तो उसका जो आकार होगा वो बदल जाएगा। थोड़ा बहुत दबाव आया तो उसके आकार में चेंजेस हो जाता है। मतलब 24 कैरेट सोना जो गोल्ड होता है वो पहनने लायक नहीं होता है। इसलिए जब हम गहने बनाते हैं तो क्या करते हैं, 22 कैरेट सोने के गहने बनते हैं। 22 कैरेट सोने के अंतर्गत 22 कैरेट गोल्ड होता है और 2 कैरेट में अन्य धातु जैसे कि चांदी है, कॉपर है, प्लेटिनम, अन्य धातु के रूप में 2 कैरेट का उपयोग होता है। और इसके कारण 2 कैरेट अन्य धातु मिलाने के कारण, 2 कैरेट अन्य धातु हम मिलाते हैं तो उसके कारण क्या होगा, 2 कैरेट अन्य धातु मिलाने के कारण जो ये नरम थी ना गोल्ड, शुद्ध गोल्ड नरम था, वो थोड़ा सख्त बन गया और उसके कारण ये गहने हम पहन सकते हैं। मतलब 24 कैरेट सोना जो होता है वो नरम होता है, 24 कैरेट सोना नरम होता है। परिणाम स्वरूप उसमें से जो भी गहने हम बनाते हैं वो नरम होते हैं और उसके कारण थोड़ा बहुत उस पर दबाव भी आता है तो वो गहने का जो आकार होगा वो बदल जाएगा। पर यदि हम बात करें कि 22 कैरेट सोना उसमें हम 2 कैरेट अन्य धातु मिला दे तो जो आभूषण होते हैं, जो गहने होते हैं वो पहनने लायक बनते हैं, क्योंकि 2 कैरेट अन्य धातु मिलाने के कारण जो नरम था ना वो शक्ति का गुणधर्म आ जाता है। इसलिए हम 22 कैरेट गोल्ड को मिश्र धातु का नाम देंगे। हम ऐसा सवाल करते हैं कि 22 कैरेट गोल्ड, आपको लगेगा कि ये तो गोल्ड है, लाओ ना धातु लिख दूँ, पर 22 कैरेट गोल्ड इसका मतलब 2 कैरेट अंदर अन्य धातु मिली हुई है। तो सीधी सी बात है कि 22 कैरेट गोल्ड, 22 कैरेट सोना वो मिश्र धातु है और जो भी धातु सोने की जो भी शुद्धता होती है वो कैरेट मात्रक में मापी जाती है। सोने की शुद्धता कैरेट मात्रक में मापी जाती है। सोने की शुद्धता कैरेट मात्रक में मापी जाती है। और जो धातु की सक्रियता, जो धातु की सक्रियता कम होती है वो धातु आसानी से कटती नहीं है। बहुत सक्रियता कम, जैसे कि सोना, चांदी, प्लेटिनम, ये धातु की सक्रियता बहुत कम है तो ये धातु आसानी से कटती नहीं है। कौन सी धातु? जो धातु की सक्रियता बहुत कम होती है और सक्रियता श्रेणी में सबसे नीचे होती है वो धातु आसानी से कटती नहीं है। उदाहरण के रूप में सोना, चांदी और प्लेटिनम। धन्यवाद। यदि यह वीडियो आपने देखा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा और SIDDHI HINDI VIDYALAYA YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि जो आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। धन्यवाद।